साल 1984 में पहली बार एसिया कप की सुरुवात हुई जो कि UAE में हुआ था इस सीजन में कूल तीन टीमों ने हिस्ता लिया था जो था इंडिया पकिस्टान और स्रिलंका ये कंट्रीज सामिल थी ये डोर्नामेंड राउन रविन फर्मेट टाइव खिला गया था जिसमें पकिस दूसरा इसिया कप स्रिलंका में खिला गया था उस सीजन में इंडिया और स्रिलंका के बीच तनाव के चलते इंडिया में इंडिया ने हिस्साल नहीं लिया था जिस बज़े से पाकिस्तान स्रिलंका के साथ बंगलादेश ने हिस्साल लिया था इस सीजन में बंगलादेश इस साल हुआ था एस्याकप की तिसरा सीजन इस पर चार टीमों ने हिस्सा लिया था जिसमें इंडिया पकिस्तान स्रिलंका और मंगलादेश समिल था इस सीजन में मंगलादेश ने तीन मैंसे तीन मैंचस हारे थे पकिस्तान ने तीन मैंसे दू मैंचस हारे थे और इंडिया हारा था और स्रिलंका ने तिन में से तिन मेंचेस जीते थी जिसमें इंडिया और स्रिलंका के बीच फैनल खिला गया था और इस चल इंडिया ने अपना दूसरा एसिया कप जीत लिया था उसके बात हुआ था चोथा सीजन एसिया कप का 1990 से 91 इस बार इंडिया में हुआ था इस बार तिन टीम ने हिस्सा लिया था, इंडिया पकिस्तान के तनाफ के वज़े से पकिस्तान ने हिस्साल हिस्सा नहीं लिया था, जिसमें बंगलादेश ने दो मैसे दो मैसे एक मैस हारा था, और स्रिलंका ने दो मैसे दो मैसे जीते थे, इसलिए फाइनल इंडिया और स्र किट से जीत लिया था 1998-1993 एसे कप का पाँचपा सीजन जो कि पाकिस्तान में होने जा रहा था लेकिन इंडिया और पाकिस्तान की तनाप की पज़े से ये कैंसल हो गया 1995 बाद में एसे कप का फिफ्ट एडिसन यानि पाँचपी सीजन 1995 में कंटिन्यू कर दिया गया था जो कि UAE में खिला गया था इस टूर्णामेट में बांगलादेश ने तीन में से तिनू मेंचेस हारी थे इंडिया, स्रिलंका और पाकिस्तान ने तीन में से दू मेंचेस जीते थे लगिन इंडिया का रॉन रेट चार दसमुलक आर्ट था और स्रिलंका का रॉन रेट चार दसमुलक साथ और पाकिस्तान का 4 दसमुलक पांच जिसकी बज़़े से इंडिया और स्रिलंका फाइनल के लिए क्वालिफेड हो गए और इंडिया ने इस बार भी फाइनल जीत लिया था 1997 1997 यह 26 सिजन एसिया कॉप का था। जिसमें बंगलादेस ने तीन में से तीन मेच हारे थे। इंडिया और पकिस्तान ने तीन मेच हारा था एक मेच जिते थे। और एक मेच ट्रौ हो गए थे। है। पर पकिस्तान और स्री लंका के बीच एसे कप का फाइनाल खेला गया था पकिस्तान के टेम इस बार पहली बार चेटी में हिस्ता ले रही थी जिसमें इंडिया स्री लंका पकिस्तान भांगला देश हांग कउंग ओि नेवी रहा था जिसमें गूरूप ए बेटेश योगाये विद्वें दो मेच जीते थे लेकिन उनका रंडेस कम था इसलिए पकिस्तान डिस्क्वालिफेड हो गई और फैनल में स्रिलंका ने इंडिया को 228 रन का टार्गेट दिया था जिसका पिछा करते हुए टीम इंडिया 203 रन्स ही बना पए स्रिलंका का ये तिसरा एसिया कप का टाइटिल था उसके बाद 2008 पहली बार एसिया कप को पकिस्तान ने होश्ट किया था इस बार इस स्रिलंका ने अपना चोथा एसिया कप जित लिया था जिसमें इंडिया पकिस्तान स्रिलंका और बंगलादेश समिल थे इस सिजन में स्रिलंका ने तीन में से तीन मेचस जीत कर फाइनाल में जगा बनाई और इस साल इंडिया ने पांचवी बार एसिया कप का टाइटिल जीत लिया था उसके बाद 2014 का एसिया कप का सिजन बंग में श्री जिदाए और फाइनल में जगब आई का और यही ने हिस्सा लिया था इससेजन में अ bully चार में चार में सिकपको योई ने हुस्ट किया था इस सीज़न में छे टीमों ने हिस्टा लिया था। जिसमें इंडिया, पकेस्तान, होंग कॉंगकूंग, आफग में से बांगलादेश सामिल थे। और श्रीलंका भी सामिल थे। ग्रूप A में इंडिया ने दो में से दो मेंचस जित कर और पाकिस्तान ने दो में से एक मेंचस जित कर दूसरे राउंड के लिए अपने जगा बनाई थे। 22 में इस्या कप हुआ था जो कि ईयोई ने होस्ट किया था और जिसमें फाइनल मेंचस खिला गिया था स्री लंका और पाकिस्तान के बिच जिसमें स्री लंका ने उइनर बना था और पाकिस्तान रहा था उसके बाद इस सल 2030 में इंडिया और स्री लंका के बिच एस्या कप का लगया था और इस बार इंडिया ने अपना आठवा एस्या कप का टाइटिल जीत लिया दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो के दिल से लाइक कीजिए और हमारे चनलों को भी सब्स्ट्राइब करतीजिए थैंक यू